नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मंत्री नवाब मलिक और एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े की लड़ाई अदालत पहुंच गई है। नवाब मलिक ने जहां समीर वानखेड़े और उनके पिता पर आरोप लगाया है कि उन्होंने जाली सर्टिफिकेट के जरिए सरकारी नौकरी हासिल की है, वहीं समीर वानखेड़े ने अदालत में हलफनामा दायर कर खुद पर लगे वसूली के आरोपों का खंडन करते हुए दावा किया है कि ये एक मामले की जांच में रुकावट पैदा करने व जांच को भटकाने का प्रयास है। उधर मुंबई को बाढ़ जैसी स्थिति से बचाने के लिए बीएमसी ने 90 करोड़ रुपए खर्च करने का फैसला किया है। इस निधि से पानी निकासी की गई पाइपलाइन डाली जाएगी, साथ ही उसकी चौड़ाई भी बढ़ाई जाएगी। इस बीच बीएमसी अपने स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं तक के सभी माध्यमों के विद्यार्थियों को सर्व शिक्षा अभियान के तहत मुफ्त में पुस्तक वितरण की जानकारी दी है। तो राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग ने परिपत्रक जारी कर कहा है कि प्रदेश में मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के लिए 16 नवंबर को ग्राम पंचायतों की एक विशेष ग्राम सभा का आयोजन होगा। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
नवाब मलिक ने एक बार फिर से समीर वानखेड़े और उनके पिता पर आरोप लगाया है कि उन्होंने जाली सर्टिफिकेट के जरिए सरकारी नौकरी हासिल की है। नवाब मलिक ने यह भी कहा कि अगर मेरे द्वारा पेश किया गया सर्टिफिकेट फर्जी है तो फिर जो असली है उसे समीर वानखेड़े और उनके पिता सबके सामने लाएं। नवाब मलिक ने सीधे तौर पर समीर वानखेड़े और उनके पिता कचरूजी वानखेड़े के ऊपर यह आरोप लगाया है कि नौकरी हासिल करने के लिए उन्होंने इस फर्जी सर्टिफिकेट का सहारा लिया। उनकी तनख्वाह जो अब तक उन्होंने हासिल की है उसे वापस लिया जाएगा। इसके अलावा जो पेंशन उन्हें दी जा रही है उसे बंद किया जाएगा। नवाब मलिक ने यह भी आरोप लगाया कि जो लेटर उन्होंने पेश किया है उसमें 26 मामलों का जिक्र है। इन 26 मामलों में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की तरफ से की गई वसूली का भी जिक्र है। नवाब मलिक के अनुमान से यह वसूली तकरीबन 1000 करोड़ रुपए हो सकती है। नवाब मलिक ने कहा कि जब मंत्री होते हुए मेरे दामाद को फर्जी तरीके से फंसाया जा सकता है तो आम जनता के साथ में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो कैसा बर्ताव करता होगा। मेरी लड़ाई अन्याय के खिलाफ है। बीते 8 महीनों से मैं और मेरा परिवार इस पूरे मामले में सबूत इकट्ठा कर रहा था और वही सबूत अब धीरे-धीरे हम सबके सामने रख रहे हैं। क्रूज ड्रग्स पार्टी मामले की जांच कर रहे नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मुंबई के जोनल निदेशक समीर वानखेड़े ने अदालत में हलफनामा दायर कर खुद पर लगे वसूली के आरोपों का खंडन करते हुए दावा किया कि यह एक मामले की जांच में रुकावट पैदा करने व जांच को भटकाने का प्रयास है। हलफनामे में कहा गया कि मामले से जुड़े किसी भी सबूत के साथ छेड़छाड़ नहीं की गई है। बता दें कि स्वतंत्र गवाह प्रभाकर साइल ने मीडिया के सामने दावा किया था कि उसने एनसीबी के एक अधिकारी को फिल्म अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को छोड़ने के बदले 25 करोड़ रुपए मांगने की बात सुनी थी। इसमें इस मामले के पंचनामे से जुड़ा गवाह किरण गोसावी भी शामिल था।
साहिल ने मीडिया के सामने कहा था कि उसने फोन पर गोसावी को सैम डिकास्ट नाम के शख्स के बात करते हुए सुना था। इस दौरान गोसावी ने आर्यन को छोड़ने व पूरे मामलों को निपटाने के बदले 25 करोड़ रुपयों की मांग की थी। इसके मद्देनजर वानखेड़े ने कोर्ट में हलफनामा दायर किया और वसूली के आरोपों का खंडन किया। साहिल गोसावी का बॉडीगार्ड था। वहीं वानखेड़े ने दावा किया कि उन्हें इस मामले में फंसाया जा रहा है। इसको लेकर उन्होंने मुंबई पुलिस आयुक्त हेमंत नगराले को पत्र भी लिखा है। मुंबई में बारिश के समय जगह-जगह जलजमाव हो जाता है, जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। महानगर को बाढ़ जैसी स्थिति से बचाने के लिए बीएमसी नए पानी निकासी की पाइपलाइन डालेगी, साथ ही उसकी चौड़ाई भी बढ़ाई जाएगी। इससे कम समय में पानी की निकासी होगी। इस काम के लिए बीएमसी 90 करोड़ रुपए खर्च करेगी। इसके जरिए दक्षिण मुंबई व उत्तर मुंबई में पानी निकासी की बेहतर व्यवस्था की जाएगी। इसमें कोलाबा से भायखला, मझगांव तक 18 स्थानों पर लाइनों का विस्तार किया जाएगा। वहीं नई लाइनों पर 15 करोड़ चौपन लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट की जमीन पर रेनॉल्ड कंपनी को पाइपलाइन के विस्तार पर 25 करोड़ पैंसठ लाख व वडाला स्थित पोर्ट ट्रस्ट परिसर में पाइपलाइन के विस्तार के लिए 19 करोड़ 80 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। बोरीवली व कांदिवली के लिए लगभग 7 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसमें 2 करोड़ इकसठ लाख रुपए पाइपलाइनों की मरम्मत पर खर्च होंगे, जबकि बोरीवली पूर्व स्थित वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे से रेलवे स्टेशन तक कस्तूरबा मार्ग पर पाइपलाइन के विस्तार व मरम्मत पर 4 करोड़ इक्यावन लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि अभी बीएमसी ने बाढ़ की स्थिति से बचने के लिए बड़े पैमाने पर नालों की सफाई, उच्च क्षमता का पंपिंग स्टेशन बनाया है। वहीं जगह-जगह मिनी पंपिंग स्टेशन के साथ हिंद माता में भूमिगत टंकी बनाई गई है। कोरोना से उबरने के बाद स्कूली पढ़ाई में तेजी लाई जा रही है। सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को सरकार की ओर से गणवेश और पाठ्य पुस्तकें उपलब्ध करवाई जाती हैं। बीएमसी भी अपने स्कूलों में पढ़ने वाले पहली से आठवीं तक के सभी माध्यमों के विद्यार्थियों को सर्व शिक्षा अभियान के तहत मुफ्त में पुस्तक उपलब्ध करवाती है। बीएमसी शिक्षा विभाग के अधिकारी राजू तड़वी के मुताबिक विद्यार्थियों को पुस्तक वितरित की जा चुकी है। यह पुस्तकें वर्ष 2020 से 21 के शिक्षा सत्र में शिक्षा ग्रहण कर रहे विद्यार्थियों को उपलब्ध करवाई गई है। आपको बता दें कि कोरोना संकट के कारण स्कूलें बंद हैं, विद्यार्थी ऑनलाइन शिक्षा ग्रहण कर रहे थे। अब कोरोना संकट कम होने के बाद स्कूल खोल दिए गए हैं। बीएमसी प्रशासन ने यह पुस्तक गोरेगांव पाठ्य पुस्तक मंडल से एडवांस पैसे देकर मंगवाए थे। बीएमसी स्कूलों में नौवीं व दसवीं के विद्यार्थियों को बीएमसी ने किताबें उपलब्ध करवाई थी। इन पुस्तकों की खरीदी पर बीएमसी ने दो करोड़ छह लाख उनबे हजार छह सौ पचपन रुपए खर्च किए थे। इसमें मराठी, हिंदी, उर्दू, गुजराती, कन्नड़, तेलुगु व अंग्रेजी भाषा की पुस्तकें शामिल हैं। बीएमसी प्रशासन ने कार्योत्तर मंजूरी के लिए प्रस्ताव स्थायी समिति के पास भेजा। इसे मंजूरी मिलते ही अगला कदम बढ़ाया जाएगा।
राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग ने परिपत्रक जारी कर कहा कि प्रदेश में मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम के लिए 16 नवंबर को ग्राम पंचायतों की एक विशेष ग्राम सभा का आयोजन होगा। गाँव के नागरिकों को मतदाता सूची में नाम का पंजीयन करने, नाम में संशोधन और नाम हटाने आदि प्रक्रिया सुलभ रूप से पहुँचाने के लिए विशेष ग्राम सभा की बैठक बुलाई जाएगी। इसके अनुसार ग्राम सभा की बैठक में नागरिक मतदाता सूची को देख सकेंगे। मतदाता सूची में पंजीयन को लेकर नागरिकों को आपत्ति होने और पंजीयन में संशोधन करने के लिए फॉर्म उपलब्ध करवाया जाएगा। जिन नागरिकों की आय 1 जनवरी 2022 को 18 साल पूरी हो रही है, ऐसे नागरिकों को नए मतदाता के रूप में पंजीयन किया जाएगा। ग्राम सेवक अथवा संबंधित गाँव के मतदान केंद्र स्तरीय अधिकारी नागरिकों को आवेदन फॉर्म भरने में मदद करेंगे। नागरिकों को बीएलओ का नाम और मोबाइल नंबर उपलब्ध कराना होगा। इन कामों में गाँव के कर्मचारी और पटवारी को सहयोग करना होगा। जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी को विशेष ग्राम सभा की बैठक हर ग्राम पंचायत में आयोजित करनी होगी। जिन मतदाताओं की मौत हो चुकी है तथा स्थायी रूप से स्थानांतरित मतदाताओं और विवाह के गाँव से बाद बाहर गई महिलाओं का नाम मतदाता सूची से हटाया जाएगा।
राज्यपाल सत्यपाल मलिक के यूटर्न का मामला सुर्खियों में है। अपनी सफाई में उन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर का राज्यपाल रहते हुए 300 करोड़ रुपए की रिश्वत ऑफर किए जाने के मामले का आरएसएस से कोई मतलब नहीं है। इसके लिए माफी भी मांग ली है। इस बीच सीमा सुरक्षा बल के एक जवान को पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार बीएसएफ के जवान की पहचान मोहम्मद सज्जाद के रूप में हुई है। तो पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने फोटो बम फोड़ा है। अपने फेसबुक पेज पर आरुसा आलम की चौदह तस्वीरें साझा कर उन्होंने पूछा है कि क्या सभी के संबंध आईएसआई से है। उधर कांग्रेस नेता मीरा कुमार ने लालू प्रसाद यादव को कांग्रेस की बिहार इकाई के प्रभारी भक्त चरणदास के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करने के लिए फटकार लगाई है। इस बीच समलैंगिकों के विवाह को मान्यता देने के मुद्दे पर केंद्र सरकार ने हाईकोर्ट से कहा है कि भारतीय कानून में अभी केवल जैविक पुरुष व जैविक महिला के बीच ही शादी की अनुमति है। जो देश भर के इन पांच बड़ी खबरें और ताजा खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ।
राजस्थान के झुंझुनू में कार्यक्रम में जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक यह दावा कर राजनीतिक गलियारों में हलचल मचा दी थी कि मेरे कार्यकाल के दौरान मुझसे कहा गया था, यदि मैं अंबानी और आरएसएस से संबंध एक व्यक्ति को दो फाइलों को मंजूरी दे दूँ तो मुझे रिश्वत के तौर पर 300 करोड़ रुपए मिलेंगे, लेकिन मैंने सौदों को रद्द कर दिया। अब सत्यपाल मलिक ने यू टर्न ले लिया है। अपनी सफाई में कहा कि जम्मू कश्मीर का राज्यपाल रहते 300 करोड़ रुपए की रिश्वत ऑफर किए जाने के मामले का आरएसएस से कोई मतलब नहीं।
इसके लिए माफी भी मांग ली है। दरअसल जिस शख्स ने मुझे फाइल दी थी उसने खुद को आरएसएस से जुड़ा बताया था। इस वजह से मैंने आरएसएस का नाम ले लिया। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। हालांकि दोनों फाइलों को मैंने रोक दिया था और यह मामला खत्म हो गया है। मैंने प्रधानमंत्री मोदी को इसकी पूरी जानकारी दे दी थी और उन्होंने मेरे फैसले का समर्थन करते हुए कहा कि भ्रष्टाचार पर समझौता करने की कोई जरूरत नहीं है। इसी बीच सत्यपाल मलिक ने केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसानों के आंदोलन का समर्थन करके भी धारा के विपरीत चलने की अपनी पुरानी छवि दोहराई है और यहां तक ऐलान कर दिया कि यदि किसानों का प्रदर्शन जारी रहा तो वह अपने पद से इस्तीफा देकर उनके साथ खड़े होने के लिए तैयार है। गुजरात की भुज बटालियन में तैनात सीमा सुरक्षा बल के एक जवान को आतंकवाद निरोधी दस्ते ने कथित तौर पर पाकिस्तान के लिए एक जासूस के रूप में काम करने के आरोप में गिरफ्तार किया। गिरफ्तार बीएसएफ के जवान की पहचान मोहम्मद सज्जाद के रूप में हुई। जानकारी देने के बदले उसके भाई वाजिद और सहयोगी इकबाल राशिद के खातों में पैसे मिल रहे थे। सज्जाद ने अपने पासपोर्ट जम्मू के क्षेत्रीय एयरपोर्ट कार्यालय से बनवाया था। एटीएस ने कहा कि उसी पासपोर्ट पर उसने 1 दिसंबर 2011 से 16 जनवरी 2012 के बीच 46 दिनों के लिए पाकिस्तान की यात्रा की थी। वह पाकिस्तान जाने के लिए अटारी रेलवे स्टेशन से समझौता एक्सप्रेस में सवार हुआ था। सज्जाद केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के राजौरी जिले के सरोला गांव का निवासी है। भुज में चौहत्तर बीएसएफ बटालियन में वो तैनात था। सज्जाद ने भुज में बीएसएफ मुख्यालय से गिरफ्तार किया गया। सज्जाद 2012 में कांस्टेबल के तौर पर बीएसएफ में शामिल हुआ था। एटीएस के मुताबिक सज्जाद दो फोन इस्तेमाल करता था। अपने एक फोन पर उसने आखिरी बार 14 से 15 जनवरी 2021 को एक सिम कार्ड सक्रिय किया था। उस नंबर के सीडीआर की जांच की गई तो पता चला कि सिम कार्ड त्रिपुरा के सत्य गोपाल घोष के नाम पर रजिस्टर है। पाकिस्तानी पत्रकार आरूसा आलम संग दोस्ती को लेकर पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह लगातार विरोधियों के निशाने पर है। पाक पत्रकार आरूसा के कथित आईएसआई लिंक को लेकर आलोचनाओं का सामना कर रहे कैप्टन ने पलटवार किया और विरोधियों पर ताबड़तोड़ फोटो बम फोड़ा है। कैप्टन अमरिंदर ने अपने फेसबुक पेज पर आरूसा आलम की 14 तस्वीरें साझा की, जिसमें उन्हें सोनिया गांधी, सुषमा स्वराज, मुलायम सिंह यादव, अमर सिंह, अश्विनी कुमार, यशवंत सिन्हा, शत्रुघ्न सिन्हा, महेश भट्ट, श्याम सरन और पूर्व सेना अधिकारी जगजीत सिंह अरोड़ा सहित अन्य के साथ देखा जा सकता है। अमरिंदर ने सवाल किया कि क्या तस्वीर में मौजूद हर व्यक्ति के पाक खुफिया एजेंसी आईएसआई से संबंध है। उन्होंने दावा किया कि अगर भारत और पाकिस्तान के बीच वीजा पाबंदियां नहीं होती तो वह आरूसा को एक बार फिर भारत आमंत्रित करते। मालूम हो कि पंजाब कांग्रेस आरूसा से दोस्ती को लेकर अमरिंदर पर हमलावर है। पंजाब के उप मुख्यमंत्री सुखजिंदर रंधावा ने बीते हफ्ते कहा था कि राज्य सरकार आईएसआई से आरूसा के रिश्तों की पड़ताल करेगी।
कांग्रेस नेता मीरा कुमार ने सोमवार को राष्ट्रीय जनता दल के सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को कांग्रेस की बिहार इकाई के प्रभारी भक्त चरण दास के खिलाफ आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करने के लिए फटकार लगाई। उन्होंने कहा कि उनके इस बयान से दलित समुदाय के स्वाभिमान को ठेस पहुंची है। लालू यादव की टिप्पणी एससी एसटी अधिनियम के तहत अपराध के रूप में योग्य है। दरअसल मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए यादव ने कहा कि क्या हम नुकसान के लिए सब कुछ कांग्रेस पर छोड़ देते, जमानत खोने के लिए। दास द्वारा इस आरोप के बारे में पूछे जाने पर कांग्रेस से मुंह मोड़कर राजद भाजपा की मदद कर रहा है। लालू यादव ने कहा कि भक्त चरण भक्त चोंदर है, वह जमीनी स्थिति का आंकलन करने में असमर्थ है। बता दें कि लालू यादव का यह बयान तब आया जब उनकी पार्टी आगामी उपचुनाव की तैयारी कर रही है। बिहार में उपचुनाव से पहले कांग्रेस के साथ पार्टी के गठबंधन पर लालू यादव ने कहा कि अगर वो राज्य में कांग्रेस के साथ गठबंधन में रहते हैं तो उनकी पार्टी के उम्मीदवार चुनाव में अपनी जमानत खो देंगे। राजद द्वारा दो सीटों पर चुनाव लड़ने के अपने फैसले की घोषणा के बाद कांग्रेस ने भी दो सीटों के लिए अपने उम्मीदवार उतारे हैं, जिससे राज्य में सहयोगी दलों के बीच दरार पैदा हो गई है। समलैंगिकों के विवाह को मान्यता देने के मुद्दे पर केंद्र सरकार ने हाईकोर्ट से कहा कि भारतीय कानून में अभी केवल जैविक पुरुष व जैविक महिला के बीच ही शादी की अनुमति है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले में समलैंगिक यौन संबंधों को अपराध की श्रेणी से बाहर किया गया है, लेकिन शादी की बात नहीं है। मुख्य न्यायाधीश डीएन पटेल व न्यायमूर्ति ज्योति सिंह की पीठ ने सभी पक्षों को अपना जवाब दाखिल करने व उसका उत्तर देने के लिए समय देते हुए सुनवाई 30 नवंबर के लिए स्थगित कर दी है। पीठ Abhijit Iyer Mitra, Vaibhav Jain, doctor Kavita Arora, OCI card धारक जयदीप सेनगुप्ता व उनके साथी रसेल ब्लेन स्टीफेंस की याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। केंद्र सरकार की ओर से सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि स्पाउस का अर्थ पति और पत्नी है। विवाह विषम लैंगिक जोड़ों से जुड़ा एक शब्द है। इस प्रकार नागरिकता कानून के संबंध में कोई विशिष्ट जवाब दाखिल करने की कोई जरूरत नहीं है। जयदीप सेन गुप्ता और स्टीफेंस की ओर से पेश हुए वकील करुणा नंदी ने बताया कि जोड़े ने न्यूयॉर्क में शादी की। उनके मामले में नागरिकता अधिनियम 1955, विदेशी विवाह अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर और विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौपन कानून लागू होता है।
व्यक्तिगत स्तर पर शान और शौकत को ही जिंदगी मानकर चलने वालों की फेहरिस्त काफी लंबी है, मगर जापान के सम्राट की भतीजी ने शाही परिवार को छोड़कर एक आम आदमी से शादी कर ली है। जोड़े ने एक साथ कई परंपराएं तोड़ दी है। तो सूडान में आपातकाल लागू हो गया है। सेना ने तख्ता पलट कर दिया है। ज्यादातर मंत्रियों और सरकार समर्थक नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। उधर ऑस्ट्रेलिया ने नया विधेयक तैयार किया है, जिसके तहत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए 16 साल से कम उम्र के बच्चों को अनुमति देने से पहले उनके माता-पिता से मंजूरी लेना अनिवार्य होगा। इस बीच भारत की सरहद पर पिनाक की तैनाती से चीन परेशान है।
उसका कहना है कि इससे सीमा पर बारूद का भंडार जमा होने लगेगा। तो कोरोना के एक और नए वेरिएंट ने दुनिया को स्तब्ध कर दिया है। ब्रिटेन, रूस, इजरायल समेत दुनिया के कई देशों में ये तबाही मचा रहा है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और ताज़ा तरीन खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहें हमारे साथ।
जापान के सम्राट की भतीजी प्रिंसेस माको ने शाही परिवार छोड़कर एक आम आदमी से शादी कर ली है, जिसे वह कॉलेज के दिनों से प्यार करती रही है। बीते शनिवार को 30 साल की हुई माको ने अपने 30 वर्षीय प्रेमी केई कोमुरो से चार साल पहले सगाई का ऐलान किया था। पहले इस ऐलान का स्वागत हुआ था, लेकिन कोमुरो के परिवार के बारे में कई तरह के स्कैंडल सामने आने के बाद इस रिश्ते को आलोचनाएं होने लगी थी। मीडिया में लगातार आलोचना के बाद शादी टल गई और कोमुरो 2018 में कानून पढ़ने न्यूयॉर्क चले गए। इसी सितंबर में वह जापान लौटे हैं। तीस साल में जापान के शाही परिवार में यह पहली शादी थी, लेकिन इसमें कोई तामझाम नहीं हुआ और दस्तावेजों पर दस्तखत के साथ ही दूल्हा दुल्हन औपचारिक तौर पर एक दूसरे के हो गए। एक आम आदमी से शादी करने के कारण माको का शाही परिवार से नाता भी टूट गया है। अपने शाही संबंध को लेकर माको इस कदर मोहभंग में है कि उन्होंने आम लोगों से शादी करके एक आम जापानी नागरिक बनने पर राजकुमारियों को आमतौर पर मिलने वाले तेरह लाख डॉलर भी स्वीकार नहीं किए। स्कैंडल और आलोचनाओं माको ने एक और परंपरा को तोड़ते हुए शादी के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शाही परिवार के लोग आमतौर पर पहले से लिखकर दिए गए सवालों के जवाब ही देते हैं। माको और उनके पति ने एक संक्षिप्त बयान जारी किया और सवालों के जवाब हाथ से लिख कर दिए। सूडान के सेना प्रमुख जनरल आब्देल फतह बुरहान ने संप्रभु परिषद को भंग कर दिया है और इसके साथ ही वहां आपातकाल लागू हो गया है। ज्यादातर मंत्रियों और सरकार समर्थक नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया है। प्रदर्शनकारी भीड़ पर गोलीबारी की गई, जिसमें कम से कम तीन लोगों की मौत हुई है, जबकि 80 से ज्यादा लोग घायल हो गए। प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदुक को अपहृत कर अज्ञात स्थान पर ले जाया गया, क्योंकि उन्होंने तख्ता पलट में हिस्सा लेने से इनकार कर दिया था। सेना ने प्रधानमंत्री के बारे में फिलहाल अधिक जानकारी नहीं दी। राजधानी खार्तूम के अलावा ओमदरमान में तख्ता पलट के विरोध में कुछ प्रदर्शन होने की खबरें हैं। तनाव बहुत ज्यादा है और ऐसा तब हो रहा है जब देश पहले ही एक मानवीय आपातकाल के बीच में है व लाखों लोग खतरे में। पूरी स्थिति को तख्ता पलट बताते हुए सूचना मंत्रालय ने हिरासत में लिए गए सभी लोगों को रिहा करने की मांग की है। मंत्रालय की ओर से जारी बयान में कहा गया कि राज्य और केंद्रीय कर्मचारी तख्ता पलट के जवाब में हड़ताल करेंगे। दूसरी तरफ एक टीवी संदेश में जनरल बुरहान ने कहा कि जुलाई 2023 में आम चुनाव होने तक विशेषज्ञों की एक सरकार देश का नेतृत्व करेगी। सोशल मीडिया के दुष्प्रभाव से बच्चों को बचाने की दिशा में ऑस्ट्रेलिया ने दुनिया भर में सबसे सख्त कदम उठाया है।
ऑस्ट्रेलिया ने नया विधेयक तैयार किया जिसके तहत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए 16 साल से कम उम्र के बच्चे को अनुमति देने से पहले माता-पिता से मंजूरी लेना अनिवार्य होगा। इस विधेयक के संसद से पास होते ही फेसबुक और इंस्टाग्राम समेत अन्य सोशल मीडिया कंपनियां यूजर्स की उम्र का सत्यापन करने और अभिभावकों से मंजूरी लेने के लिए बाध्य हो जाएंगी। ऑस्ट्रेलियाई सरकार की ओर से प्रकाशित विधेयक के मसौदे के मुताबिक कानून का उल्लंघन कर बच्चों को अनुमति देने वाली कंपनियों को एक करोड़ रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। गौरतलब है कि ऑस्ट्रेलिया इंटरनेट पर नियंत्रण के लिए अंतर्राष्ट्रीय नियामक के गठन की अपील करता रहा है। इसके पहले यहाँ की संसद कानून पास कर गूगल और फेसबुक को न्यूज सामग्री के लिए भुगतान करने को बाध्य कर चुकी है। नया विधेयक बच्चों पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को कम करने और निजता की रक्षा को पुख्ता करने के लिए लाया गया है। ऑस्ट्रेलिया में तनाव और अन्य मानसिक बीमारियों की चपेट में आने वाले बच्चों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री के असिस्टेंट मानसिक स्वास्थ्य एवं आत्महत्या निषेध मंत्री डेविड कोलमैन के मुताबिक नया विधेयक सोशल मीडिया कंपनियों से बच्चों को बचाने में पूरी दुनिया को राह दिखाएगा। अब भारत के अहम कदम से चीन परेशान है। दरअसल भारत ने लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अपनी बाहुबली पिनाक रॉकेट सिस्टम को तैनात कर दिया है। यह 38 किलोमीटर तक दुश्मन के ठिकाने को नेस्तनाबूद कर सकता है। छह लॉन्चरों वाले पिनाक की एक बैटरी 44 सेकंड में ताबड़तोड़ बहत्तर रॉकेट दाग सकेगी। इसका नया अवतार इसे और भी ज्यादा विध्वंसक बना सकता है, जो 75 किलोमीटर से भी ज्यादा दूरी तक बिल्कुल सटीक निशाना लगा सकता है। पाकिस्तान के साथ कारगिल जंग के दौरान भी पिनाक ने अपना दम दिखाया था। अब इसे अरुणाचल प्रदेश के तवांग सेक्टर में तैनात किया गया है। ऊंचाई वाले इलाके में तैनात होने की वजह से इसकी रेंज 38 किलोमीटर से कुछ ज्यादा हो जाती है। चीन के परेशान होने का कारण भी यही है। उसकी ओर से हालांकि कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है, लेकिन एक प्रवक्ता ने कहा कि इससे सीमा पर हथियारों की होड़ मचेगी। बता दें कि डीआरडीओ पिनाक के गाइड वर्जन का सफल टेस्ट हो चुका है। 2017 से 2020 के बीच रेंज टेस्ट के दौरान इसने 75 किलोमीटर से ज्यादा दूरी तक सटीक निशाना साधा। पिछले साल फरवरी में इसका फाइनल टेस्ट हुआ। हालांकि कुछ तकनीकी कारणों से पिनाक का गाइडेड वर्जन अभी सेना के इस्तेमाल के लिए उपलब्ध नहीं है। बढ़ी हुई रेंज के लिए लॉन्चर सिस्टम को अपग्रेड करना पड़ेगा, तभी वह 75 किलोमीटर से ज्यादा तक सटीक निशाना साध सकेगा। दुनिया को तबाही का मंजर दिखा चुका कोरोना अब अपने नए वेरिएंट के साथ घड़ी-घड़ी परेशान कर रहा है। इसको एक स्वरूप की व्याख्या होती है तो दूसरा सामने आ जाता है। ब्रिटेन, रूस, इजराइल समेत दुनिया के कई देशों में कोरोना का सबसे नया वेरिएंट डेल्टा प्लस एवाई 4.2 तबाही मचा रहा है। इस नए और अपेक्षा अधिक संक्रामक वेरिएंट की पहचान होते ही चिंता बढ़ गई है। इस नए वेरिएंट की सबसे पहले ब्रिटेन में पहचान की गई थी। रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि कोरोना का यह नया वेरिएंट काफी संक्रामक और घातक हो सकता है।
यूके, यूएस, रूस और इजराइल सहित 33 देशों में इस वेरिएंट का अब तक प्रसार हो चुका है। कोरोना के इस नए वेरिएंट को देखते हुए भारत की चिंता बढ़ गई है। एक मीडिया रिपोर्ट में CSIR institute of genomics and integrated biology के निदेशक डॉक्टर अनुराग अग्रवाल बताते हैं कि भारत में एवाई 4.2 वेरिएंट के मामले जरूर सामने आए हैं। हालांकि इसके केस फिलहाल 0.1% से भी कम हैं। अब भारत में भी इसके संक्रमण की रिपोर्ट सामने आ रही है। हालांकि अभी इससे संक्रमितों की संख्या काफी कम बताई जा रही है। वैक्सीनेशन पूरी रफ्तार से शुरू है, इसीलिए इसकी मारक क्षमता कम होने के कयास हैं।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।